कि अज़के वीडियो में हम लोग सिखेंगे कैसे हम लोग अपने PC और Laptop को स्ट्राइलिस तरीके से मतलब प्रोफेशनला तरीके से सट डाउन कैसे कर सकते हैं आप लोग तो जानते होंगे कि बहुत से लोग या फिर हम लोग खुद यहाँ पे क्लिक करके कि देखिए Windows जो दिखेंगे इस पे क्लिक करके यहाँ पे इस पे क्लिक करके यहाँ से सट डाउन करते हैं या फिर बहुत से लोग जिनको हम शॉट्कट की पता रहता है तो यहाँ यूज करते हैं Alt यहाँ पर F4 जो हमारा function F4 रहता है यहाँ पर देखिए इस type से भी बहुत से लोग shortcut की कि हम लोग shutdown करते हैं बट आज के वीडियो में हम लोग सिखेंगे कि कैसे हम लोग slide to shutdown कर सकते हैं यह देखिए इस type से यह देखिए इस type से तो इसको create करना बहुत ही easy है यह हम लोग को invild देता है हमारे जो laptop PC में सबके invild रहता है बट यह क्या हम लोग को ढूंडना पड़ता है यह हमारे file में पहले से available रहता है तो आज के वीडियो में लोग सिखेंगे कैसे हम लोग इसको यहाँ पर use कर सकते हैं तो मैं आप लोग को बता देता हूँ पहले इसको हम लोग delete करते हैं तो यहाँ पर देखिएगा जो आपका file manager है यहाँ पर जाईएगा जो हमारा this PC है this PC पर click करिएगा यहाँ पर c drive यहाँ पर click करिएगा तो यहाँ पर देखिए नीचे second last windows दिख रहा है उस पर click करिएगा windows पर click करने के बाद यहाँ पर देखिएगा नीचे आईएगा अगर नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आप लोग type पी कर सकते हैं यही देखिए system 32 यह सब के मतलब laptop पीसी में available रहता है यह देखिए यह file तो इस पर click करिएगा फिर यहाँ पर click करने के बाद यहाँ पर search करिएगा slide only slide search करेंगे फिर भी आ जाएगा यह देखिए slide to shutdown यह आ गया तो इस पर click करके आप लोग इसको copy कर लिजेगा यह देखिए मैंने copy कर लिया इसको तो यहाँ पर जाके हम लोग इसको यहां पर paste कर देंगे desktop पर यह देखिए हमारा हो गया तो आप लोग यहां से इसको यूज़ कर सकते हैं कभी भी यहां पर देखिए कि इसको डबल क्लिक करिएगा यह देखिए option दे रहा है तो आप लोग इस तरीके से इसको शट्डाउन कर सकते हैं थोड़ा professional टाइप लग रहा है या फिर आप लोग शौर्ट की भी यूज़ करना चाहते कर सकते हैं इसलिए आप लोग इस पर डबल क्लिक करिएगा तो इस टाइप से शट्डाउन हो जाएगा अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा क्योंकि मेरे चैनल पर आपको इसी तरह से इंटरस वीडियो मिलते रहेंगे